करेंगे तो अच्छा स्पोर बना सकेंगे और ये बन दिवासी करते हैं प्रीज कर आएने हैं नहीं करने पास अमीद यही है कि टीम प्लान के साथ हुचुले रहेंगे और एंकर का रोलगा करेंगे करेंगे प्रीज करेंगे और ये बना स्टारी करेंगे प्लान करेंगे लोकेट की स्पीड से गई है गेंड ये फैंस तक बिल्डर की सिर्फ तीछे मुड़कर देखेंगे छे रन खाते में पहली गेंड पर चक्का इस से बहता शुरुआत कहा है संभाव हाँ और ना में टाइम बेस्ट नहीं किया फिल्डर का पढ़िया थ्रो एक टॉंस टॉंस के ऊपर आगेश आली की दुरगटना नहीं घटी बन्लेबास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश किसी भी खाता और नहीं खुला खाता जहां था फिल्डर वही थमाया कैच तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता क्लास हैं को संभाई की खिल्मा होगा और पुशिश करनी होता अंत तक ये लाबाद है हुची पूर गई है रोकेट की दर पहली गेंट पर छक्का इस से बहता शुरुआत कहा है संभाब हुची पूर की छटी के लेके मटोरा है चौक का एक और ओवर की समापती समय है बूलिंग में चेंज का आज लगता है तूफान आने वाला है एक पेस बूलर गया तो उस से बहतरीन गेंट बाजी के लिए आया अन प्लेबल बल्यबास को थोड़ा क्रैम किया एक और डॉट बॉल गेद बास के लिए ना ना बिल्कुल नहीं पड़ पाए इस गेड़ और राफ पास के लिए पैसमेर की गल्ती फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट ना प्लेबल बल्यबास जी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर किस बोगा अक्टर बेसिक्स बढ़िया लेंच पर बढ़िया केट अर्ट और गेंद के साथ प्रेशर पड़ता हुआ चतुराई भरा मिश्रन केंद बास को फिर नहीं मिला रूम खावोश वो है और स्कोर बोर्ड दी यह चोकर है यह संदेश है कि यहां गेंद डालोगे तो बांडरे से उठा कर लाओगे गेंद को कर रहे हैं यह क्या सोच रहे हैं यह कैचिंग प्रैक्टिस है क्या एक्सिलेंट इनिक्स बोलोस को महलत तो करनी पड़ेगी लेकिन बल्ले बासु को नहीं के अदाज पूछेगी कुछ पतिन सवाल लेकिन इन सवालों का जवाब चाहिए सलामी जोड़ी ऐसा खेले कि सब इनको सलाम है पहली गेट पर कवादिया था विकेट ब्रेट कैच बहुत आसान सा कैच टीप में ऐसा लगता है फ्री हूम डिलिवरी देकर गए है कैच और इस सिरिंग की पहली विकेट गेदबाज तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता हूँ अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है जीदे को पीजे छोड़ दे इतनी ते अगर फिल्डरों के इंदबाज का अच्छा ताल मेल बड़िया थ्रोग दूसरी के दूसरी सफलता के इंदबाज is on a roll तुरक्षित हाथ है इस फिल्डर के कैच क्रॉस हैं को सम्होल के खिल्मा होगा और पूशिश करनी होगा अंध तक ये नाबाद है बड़िया जच्छमेंट इस रणिंग बड़िया रंगटोर आप बल्ले बाजों आज यहां बेजा गया है इनको दिशा खराब तो दशा खराब दिशा ही नगेंद है वाइड के जरीए एक अधरिक्त रं है एक और साधारन सी कोशिश एक बार फिर वाइड एक और एक्स्ट्रा ये गेंद गई बहुत दूर कोसो दूर और देकर गई है वाइड के चार रं विपक्षी टीम को असा लगा जैसे गेंद गाया भी हो गई हो क्योंकि बल्ले से तो सटी गेंद डॉट गेंद एक बर फिर दिशाहीन गेंद बाजी एक बर फिर वाइड का रं ये गेंद गई बहुत दूर कोसो दूर और देकर गई है वाइड के चार रं विपक्षी टीम को अजिनी की तरह कौदे हैं कि हाद बेल्स आफिन फ्लेश वंडर्फुक सटी गेंद बाजी बल्ले बास को मतलब समझाया शुन्यका अपनी सिकेट नहीं कवानी में यहां है तो फिर गोगा प्रुबेसिक्स पीस पर आए हैं नहीं बल्ले बास अमीद यही है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे डाउन दा ग्राउंड सीधा शॉर्ट लेकिन कहलाएगा स्टॉप छे गेंदो का ओवर छटी गेंद छे रन ओवर फिरिश और इस गेंद के साथ वो ओवर समागे गेंद बास कर रहे हैं मिल लायक और सबसे रोमाच अगोवर की शुरुवाद टेज गेंद बास है यह अब देखना यह है क्या साथ में थोड़ी स्प्रिंग भी कर सकते हैं केंद बासी यूनिट की एक आगे दा शुरुवाद गोल्डन का लागोज शेटाप वोज पकड़ा इस कैच को अंते पुवर में बल्ले बास का वेंद बास का रहे हैं